episode 151 की शुरुआत एमरे और लायला से होती है, जहां एमरे लायला से कहता है, तो तुम फिर से मेरी असिस्टेंट बन गई हो लायला, मुझे अब से मिस्टर एमरे ही कहना। तो लायला कहती है, हाँ बिल्कुल, आप कितना बॉस पना झाड़ रहे हैं। इतने में ही वहाँ Sanem आकर कहती है, मैंने अमेरिकन पब्लिशर से बात कर ली है, वो कुछ दिनों के लिए रुकने के लिए तैयार है। इतने में ही जान ऑफिस में आता है तो Sanem कहती है, उनकी याददाश्त खो गई है, फिर भी वो कितने हैंडसम लग रहे हैं। इतने में ही जान कहता है, किसी को चाय पीनी है क्या? मुझे एक चाय चाहिए। तो Sanem कहती है, हाँ मुझे भी, आपके और मेरे अलावा यहाँ पर कोई चाय नहीं पीता है। तो जान कहता है, अच्छा Sanem के लिए भी चाय लाओ। ऐसा कहकर जान वहाँ से ऑफिस में चला जाता है। तो जे जे मुजो को चाय बनाने के लिए कहता है और मुजो जे जे को। फिर सीन मेलीहात और मिल्की वे पर शिफ्ट होता है। वो जान के लिए कोई काढ़ा बनाने का प्लान करते हैं। तो इतने में ही निहात वहाँ आते हैं तो मिल्की वे उन्हें कुछ नहीं बताती है। इतने में ही एक लड़का बर्तन लेकर आता है तो निहात कहते हैं, ये किस लिए है? तो मिल्की वे कहती है, हम खाना बनाने वाले हैं, जान ठीक हो गया है ना, इसलिए हम पूरे मोहल्ले को दावत दे रहे हैं निहात। तो निहात पापा कहते हैं, गुड, करो करो, मैं चलता हूँ। ऐसा कहकर निहात जैसे ही बाहर जाते हैं वैसे ही एक आदमी दरवाजे पर हर्ब्स लेकर आता है। तो मेलीहात झट से उसे अंदर ले लेती है। फिर सीन मिस्टर अजीज और जान पर शिफ्ट होता है, जहां जान मिस्टर अजीज से कहता है, डैड मैं यहाँ कंपनी संभालने क्यों रुका था? हाँ तो अजीज हुमा को बाहर भेज देते हैं और कहते हैं, बेटा मैं दो साल से बीमार था, इसलिए मुझे क्यूबा जाना पड़ा और तुम्हें कंपनी संभालने के लिए यहाँ रुकना पड़ा। तो जान कहता है, डैड आप बीमार थे, अब तो आप ठीक है ना, प्लीज़ मुझे बताइए। तो अजीज कहते हैं, हाँ बेटा मैं ठीक हूँ। फिर वो दोनों भी गले लग जाते हैं। फिर सीन डेरन पर शिफ्ट होता है। वो भी सबको मोटिवेशनल स्पीच देती है, पर उसकी स्पीच को कोई भाव नहीं देता है। फिर सीन Sanem पर शिफ्ट होता है। वो जान को सब कुछ याद दिलाने के लिए पिछले दिनों की तरह ही चाय बनाकर लाती है और खुद भी वही चाय पीने लगती है। तो जान कहता है, Sanem जाने का इरादा नहीं है क्या? मुझे काम करना है, तुम्हें ऑफेंस फील नहीं होता है क्या? तो Sanem कहती है, नहीं मुझे ऑफेंड फील नहीं होता है, मैं तो हमेशा बिजी रहती हूँ। ऐसा कहकर Sanem वहाँ से जा ही रही होती है कि उसे उसकी चाय की याद आती है और वो चाय लेकर वहाँ से चली जाती है। तो Sanem की अंतरात्मा उसे कहती है, आह Sanem आह, वो तुम्हें भूल गया है, तुम तो उसे याद तक नहीं हो Sanem. तो Sanem कहती है, चुप करो बंदर। इतने में ही डेरन वहाँ आ जाती है और Sanem को प्रोजेक्ट बताती है, पर Sanem का ध्यान नहीं होता है, इसलिए वो डेरन से कहती है, अरे पहले मैं आ, पहले जैसे तैयार होकर आती हूँ, मैं पहले ऐसे ड्रेस थोड़ी ना पहनती थी। ऐसा कहकर Sanem चेंज करने चली जाती है। फिर से निहात पापा पर शिफ्ट होता है। वो मिल्की वे पर छुप कर ध्यान रखते हैं। इतने में ही घर में से मिसेस कामरान निकलती है तो निहात पापा उसके जाते ही मिल्की वे से जाकर कहते हैं, कामरान तो एक नज़र उतारने वाली है ना, वो यहाँ क्या कर रही थी? अगर तुम जान के लिए कुछ प्लान कर रही हो तो तुम समझ जाओ मुझसे बुरा कोई नहीं होगा, मैं ये तुम्हें करने नहीं दूंगा, समझी तुम? तो मिल्की वे कहती है, हम खाना बना रहे हैं, जाओ तुम यहाँ से, ये सब क्या बकबक कर रहे हो तुम? ऐसा कहकर मिल्की वे दरवाजा लगा लेती है। फिर सीन Sanem पर शिफ्ट होता है। वो पहला वाला लुक बनाकर ऑफिस में आती है और डैरन से कहती है, आप मुझे पहले की तरह ही दूसरी बारी बुलाना, मुझे इंसल्ट भी करना, इससे जान को पुरानी बातें याद आएगी और उसे देजावू जैसा फील होगा। तो डैरन कहती है, हाँ मैं समझ गई। फिर वो दोनों भी ऑफिस में आती है तो Sanem कहती है, हम आपके लिए कुछ आइडियाज़ लाए हैं। तो डैरन कहती है, दूसरी वाली वो आइडियाज़ तुम्हारे नहीं मेरे हैं। तो Sanem कहती है, मेरा नाम Sanem है, Sanem, दूसरी वाली नहीं। तो डेरेन और Sanem के तू तू मैं मैं सुनकर जान कहता है, फाइट मत करो, मैं जानता हूँ तुम दोनों बहुत क्लोज हो, पर तुम्हारे इस बिहेवियर से मुझे कुछ भी याद नहीं आया सीरियसली। पर इतना तो पता चल गया कि दो साल पहले डेरेन तुम अपनी इंटर्न्स को इंसल्ट करती थी। तो Sanem कहती है, और आपने मुझे प्रोटेक्ट भी किया था जान। तो जान कहता है, मैं जानना चाहता हूँ कि तुमने ऐसा क्या किया था जो तुम्हारी जैसे इंटर्न को मैंने प्रोटेक्ट किया। तो ये सुनकर डेरेन और Sanem को बुरा लग जाता है। फिर डेरेन वहाँ से चली जाती है। तो डेरेन के जाने के बाद Sanem जान के करीब चली जाती है। तो जान कहता है, हाँ तो ये कुछ इस तरह से था, तुमने तब मुझे इन्फ्लुएंस किया होगा। तो Sanem कहती है, क्या आप भी मुझसे इन्फ्लुएंस है जान? तो जान कहता है, हाँ, पर तुम्हारी हिम्मत देखकर, क्या तुम प्लीज़ खड़ी रहोगी Sanem? तो Sanem को गुस्सा आ जाता है और वो कहती है, हाँ ज़रूर मैं खड़ी रहती हूँ, पर आप बहुत ही एरोगेंट हो गए हैं जान। तो जान कहता है, मैं एरोगेंट हूँ? तो Sanem कहती है, हाँ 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 जान, आप पहले ऐसे नहीं थे, आपने कभी भी मेरे साथ ऐसा बिहेव नहीं किया, आप एक टफ बॉस की तरह पेश आ रहे हैं। तो जान कहता है, मैं एक टफ बॉस नहीं हूँ Sanem. तो Sanem कहती है, हाँ मुझे दुख हो रहा है, लेकिन आप पहले जैसे हम्बल मिस्टर जान नहीं रहे हैं। तो जान कहता है, तुम ऐसी हरकतें करोगी और मैं रिएक्ट भी ना करूं, मैं सिर्फ खुद को प्रोटेक्ट करना चाहता हूँ। तो Sanem कहती है, कैसा प्रोटेक्शन, किसे प्रोटेक्ट करना है आपको, मैं कुछ समझी नहीं। तो जान कहता है, तुम मेरा फ़ायदा उठा रही हो और ऐसे पेश आ रही हो मानो जैसे तुम बॉस हो। तो Sanem कहती है, हाँ, लगता है आपको एक थप्पड़ लगानी पड़ेगी जिससे आपको सब कुछ याद आ जाए। तो जान कहता है, क्या डॉक्टर ने कहा है क्या ये तुमसे? तो Sanem कहती है, जान मैं कहानियाँ नहीं बना रही हूँ, हम दोनों एक दूसरे से प्यार करते थे। तो जान कहता है, पर मैंने मेरे मन में अब तुम्हारे लिए एक नेगेटिव फीलिंग जनरेट कर ली है Sanem. तो Sanem कहती है हाँ मैंने भी, अगर आप पॉजिटिव रहेंगे तो सब पॉजिटिव होगा। ऐसा कहकर Sanem वहाँ से चली जाती है। तो बाहर लाइला आकर उसे कहती है, Sanem तुमने अपना स्टाइल चेंज कर लिया? तो Sanem कहती है, ये सब मैंने जान के लिए किया था, पर अब मैं तंग आ गई हूँ सीरियसली। तो इतने में ही वहाँ से मोजो और जेजे झगड़ते हुए भागते हैं। फिर Sanem कहती है, मन करता है कि जान को चाकू मार दूँ। ऐसा कहकर Sanem वहाँ से चली जाती है। फिर सीन मिल्की वे पर शिफ्ट होता है, वो काढ़ा बना लेती है और कहती है, देखो अब वो कैसे Sanem Sanem चिल्लाता है। तो इतने में ही वहाँ Sanem और लाइला आकर कहती है, मॉम ये आप क्या कर रहे हैं? तो मिल्की वे कहती है, ये याददाश्त पलटू काढ़ा है जान के लिए, तुम ये उसे चाय में मिलाकर दे देना, फिर देखना तुम उसे कैसे याद आ जाती हो। तो Sanem कहती है, मुझे नहीं लगता वो इसे पियेंगे। तो मिल्की वे कहती है, फिर तो वो जल्दी ही पोलैंड के पास चला जाएगा, देखना तुम। तो Sanem कहती है, नहीं ऐसा नहीं हो सकता, मैं उन्हें ये काढ़ा पिलाऊंगी, आप फिक्र मत करिए। फिर सीन जान पर शिफ्ट होता है। Sanem उसके पास जाती है और कहती है, आपका पहला दिन कैसा रहा आज का? तो जान कहता है, अच्छा रहा, तुमसे लड़कर ज़्यादा मज़ा आया। क्या हम हमेशा से लड़ा करते थे क्या? तो Sanem कहती है, हम दोनों साथ में खुश थे। मैंने अपनी कहानी नॉवेल में लिखी है, ये कहानी मेरे प्यार के नाम है और आप मेरा प्यार है, इसलिए प्लीज़ आप इसे एक बार पढ़ लीजिए, ये नॉवेल मैंने लिखी है। ऐसा कहकर जान को नॉवेल देकर Sanem वहाँ से चली जाती है। फिर सीन डेनिस पर शिफ्ट होता है, जहाँ उसके डैड की तबीयत खराब होती है, इसीलिए वो जा रही होती है। तो Sanem सैड हो जाती है। तो डेनिस उसे समझाती है, डियर Sanem तुम सिर्फ अपनी बुक लिखने पे कंसंट्रेट करो, मैं जल्दी ही आ जाऊंगी। ऐसा कहकर डेनिस वहाँ से चली जाती है। फिर सुबह हो जाती है और सीन जे जे Sanem और मूजो पर शिफ्ट होता है, जहाँ मूजो Sanem से कहता है, Sanem तुम मुझे जान के सामने ज़बरदस्त बुलाया करो, हो सकता है कि उसे सब याद आ जाए। तो Sanem कहती है, ओके मूजो, देखो इस थर्मास में एक काढ़ा है, तो हमें ये काढ़ा चाय में मिलाकर जान को पिलाना है ताकि उनकी याददाश्त वापस आ जाए। तो मूजो कहता है, ठीक है मैं तुम्हारा ये काम कर दूंगा Sanem, पर मैं इसे अकेले करूंगा, मैं जेजे के साथ ये काम नहीं करूंगा, जेजे और मैं आज से अलग हो गए हैं। तो जेजे कहता है, Sanem तुम मेरे एक परसेंट शेयर बढ़ा दो, फिर देखो मैं कैसे इस मूजो को इस ऑफिस से निकालता हूँ। तो Sanem कहती है, हमारा पहला मिशन है जान की याददाश्त लाना, उस पर फोकस करो। इतने में ही जान ऑफिस में आता है तो मुजो उसके लिए चाय लेकर आता है, पर चाय का कलर इतना भंगार होता है कि जान उसे ट्राई नहीं करता है। तो मुजो कहता है, अरे एक सिप तो पी लो। तो जान कहता है, मेरे लिए दूसरा कप लेकर आओ, इसका रंग अच्छा नहीं लग रहा है।
फिर मोजो बाहर आकर ये Sanem को बताता है तो Sanem कहती है, ओह नो, हमारे पास अब सिर्फ दो कप चाय बची है, जे जे तुम उन्हें तुम्हारे कप में चाय देकर आओ, वो कप ट्रांसपेरेंट नहीं है, उन्हें पता नहीं चलेगा। तो जे जे चाय लेकर जाता है तो कप को देखकर जान कहता है, मेरे लिए ट्रांसपेरेंट कप लेकर आओ। तो जे जे कहता है, वो ट्रांसपेरेंट कप का शॉर्टेज चल रहा है, वो ऑफिस में अवेलेबल नहीं है, पर आपका कप खाली है, तो क्या आपने चाय पी ली? तो जान ये सुनकर खड़ा हो जाता है। तो जान कहीं मारे ना, इस डर से जे जे कप में से चम्मच उठाकर खुद के गले पर लगा देता है और कहता है, मैं खुद को मार दूंगा, मेरे करीब मत आना, पता है मैं पहले मर्डरर हुआ करता था और आप मुझसे डरते थे। तो जान कहता है, पता है तुम्हें मैंने चाय के साथ क्या किया, मैंने उसे फेंक दिया। ऐसा कहकर जान दूसरा कप भी पॉट में खाली कर देता है और जेजे को वहां से जाने के लिए कह देता है। फिर ये सब जेजे बाहर आकर बताता है तो Sanem खुद जान के लिए चाय लेकर जाती है और वो दोबारा जान को इन्फ्लुएंस करने की कोशिश करती है, पर जान उसके ओर देखता नहीं है। तो वो खुद चाय को पीने लगती है और कहती है, हम्म वेरी गुड, वाओ। ऐसा कहकर Sanem अजीब अजीब हरकतें करती है। तो जान उसके ओर देखकर कहता है, ये तुम क्या पी रही हो Sanem? तो Sanem कहती है, ये बहुत ही टेस्टी है, हम्म, लाजवाब है, क्या आप इसे ट्राई करेंगी जान? तो जान कहता है, लाओ मैं ट्राई करना पसंद करूँगा। ऐसा कहकर जान उस चाय को ट्राई करता है और कहता है, कितना गंदा है। ऐसा कहकर जान उसे पॉट में फेंक देता है। तो Sanem कहती है, इतना अच्छा तो था, आपने ये क्यों फेंका? तो जान कहता है, यहाँ पीने के लिए कुछ अच्छा नहीं है क्या? तो Sanem कहती है, पीने के लिए अच्छा? अच्छा तो मैं मैं अभी जाकर मेरी मॉम से बात करती हूँ। ऐसा कहकर Sanem वहां से चली जाती है। तो जान कहता है, कहा पागलों के बाजार में फंस गया मैं। तो अब आगे क्या होगा? क्या Sanem जान को काढ़ा पिलाने में कामयाब हो जाएगी? आगे क्या होगा जानने के लिए बने रहिए मेरे चैनल Deewane Hai hum पर। जल्द मुलाकात होगी अगले एपिसोड में।
लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दो, अच्छे लगे हम तो, मानो इतनी सी बात, दीवाने हो तुम तो। लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दो, अच्छे लगे हम तो, मानो इतनी सी बात, दीवाने हो तुम तो। अलविदा दीवानों, जल्द मुलाकात होगी अगले एपिसोड में।